वृष राशि वालों का आने वाला दो दिन यानी कि 11 मई एवं 12 मई का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 11 मई एवं 12 मई के पंचांग के बारे में। आज तिथि है अमावस्या, नक्षत्र है भरणी, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है मंगलवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के तैंतीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है सात बज के दो मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आने वाले समय में दिन काल है तेरह घंटे अट्ठाईस मिनट छप्पन सेकंड का। महीना है वैशाख। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के पचास मिनट पी एम तक। अशुभ काल शुरू होता है आठ बज के चौदह मिनट ए एम से नौ बज के आठ मिनट ए एम तक। राहु काल शुरू होता है तीन बज के उनचालीस मिनट पी एम से पाँच बज के इक्कीस मिनट पी एम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। इसके बाद है 12 मई 2021 का पंचांग। तिथि है प्रतिपदा, नक्षत्र है कृतिका, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है बुधवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के बत्तीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है सात बज के दो मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आने वाले समय में दिन काल है तेरह घंटे तीस मिनट बारह सेकंड का। महीना है वैशाख। आने वाले समय में शुभ समय नहीं है, अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के चालीस मिनट पी एम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के सत्रह मिनट पी एम से एक बज के अंठावन मिनट पी एम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था आपके आने वाले समय का पंचांग।
मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक एवं अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी देखें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके पढ़ाई लिखाई में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो आने वाले समय में उस काम को करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने नौकरी के क्षेत्र में यदि आप कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्यकर्ता हैं तो आने वाले समय में आपके सामाजिक जीवन के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में आपके समाज में जो आपके विरोधी हैं या जो आपके चाहने वाले हैं, इन दोनों का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा एवं इन कारणों से आने वाले समय में आपका सामाजिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक एवं अनोखा टोटका क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको नशेबाजी से दूर रहना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, आने वाले समय में यदि आप इस टोटके को आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।